जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, आज क्लास जो है हम लोगों का ऑनलाइन स्टार्ट हो रहा है, जिसमें यूट्यूब चैनल के तहत आपको जो है ये वीडियो देखने को मिलेगा। कोरोना के वजह से क्लास हम लोगों का लंबे समय तक बंद रहा और एप्लीकेशन वगैरह भी जो है हम लोगों का नहीं बन पाया था। आज हम लोगों का Catalyst Point Chemistry Class के नाम से अपना एप्लीकेशन बन गया है, जिसको आप लोग प्ले स्टोर के थ्रू download कर लेंगे। इधर जो भी वीडियो वगैरह चलेगा वो यूट्यूब चैनल के तहत चलेगा और लाइव क्लास भी यूट्यूब चैनल के तहत ही होगा। काफ़ी समय बीत जाने के दौरान जो पिछले क्लास में आप लोगों को बताया गया था, सिलेबस का टॉपिक जो चर्चा हुआ था, उसमें एक दो चैप्टर की पढ़ाई भी हो गई थी। मुझे लगता है कि वो सभी चैप्टर के टॉपिकों को आप लोग भूल गए होंगे, इसलिए इस ऑनलाइन क्लास में जो है आपको टोटल सिलेबस शुरू से दिया जाएगा, जिसमें सिलेबस पे चर्चा हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आज फिलहाल हम लोग ये देखते हैं कि नई शिक्षा नीति जो आई है वो शिक्षा नीति कितने हद तक हम लोगों के लिए कारगर है। बहुत सारे बच्चों का ये कहना भी है कि इसी लॉकडाउन के तहत हम लोगों का मैट्रिक का रिजल्ट भी आया, इंटर का भी रिजल्ट आया, साथ ही साथ इतना बड़ा बदलाव शिक्षा नीति में हुआ, क्या हम लोगों के लिए ये कारगर हो सकता है? तो मैं उन सभी बच्चों को आश्वस्त करता हूँ, आप सभी इस नई शिक्षा नीति से घबराएं नहीं। आप लोगों का जो सिलेबस है वो पुराने शिक्षा नीति के ही आधार पर चलेगा। तो चलिए आज के क्लास में हम लोग ये समझते हैं कि ये नई शिक्षा नीति का डेवलपमेंट कैसे किया गया है और ये कहाँ तक हमारे लिए कारगर है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है वो आता है एम एच आर डी के तहत, जिसको ये 2020 में जिसका नाम चेंज करके बताया गया है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। इस नई शिक्षा नीति को जो है बहुत सारे विद्वानों के तहत, बहुत सारे विद्वानों के सुझाव को लेकर के बनाया गया है, जिसकी अध्यक्ष, अध्यक्षता इसरो के पूर्व वैज्ञानिक कस्तूरी रंगन के तहत किया गया है। इस शिक्षा नीति में बहुत सारे बदलाव किए गए हैं जो हम लोगों को अभी देखने को मिलेगा और काफी हद तक ये हमारे अनुसार कारगर भी है। इस शिक्षा नीति के तहत ये बताया गया कि सबसे पहले 1968 ईस्वी में एक शिक्षा नीति लागू की गई। उसके बाद 1986 में इसका मॉडिफिकेशन किया गया और अब 2020 में फिर से इसका मॉडिफिकेशन किया गया है। इसमें अंतराल हम देखते हैं तो 1968 के बाद 1986 यानी 18 साल के बाद जो है मॉडिफिकेशन हुआ। 1986 से 2020 यानी 34 साल के बाद ये मॉडिफिकेशन किया गया है। अब इस मॉडिफिकेशन में देखते हैं क्या-क्या अंतर है पुराने शिक्षा नीति के आधार के सापेक्ष में। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हम लोगों ने जो भी क्लास वगैरह किया या हम लोग करते हैं वो टेन प्लस टू के ही आधार पर है और अभी 2020 में जो चर्चा हो रहा है ये five plus three plus three plus four के आधार पर हो रहा है। दोनों में हम लोग देखते हैं कि इसमें जो बच्चा है वो छह साल में क्लास करने जाता है और इस नई शिक्षा नीति में बच्चा तीन साल में ही स्कूल ज्वाइन कर लेता है। अधिकांश बच्चों को ये देखने को मिलता है और हम लोग अक्सर ये देखते भी हैं कि जो बच्चे हैं स्कूल जाने के नाम पे काफ़ी डरते हैं, गार्जियन लोग काफ़ी परेशान हो जाते हैं, ले जाते हैं बच्चों को स्कूल में छोड़ने, बच्चे गेट पे ही रोने लगते हैं। तो उनको ख्याल में रखते हुए ये शिक्षा नीति में बताया गया है कि इन बच्चों को जो है तीन साल में ही आप स्कूल में डालें और उसको पूर्ण, पूरी आज़ादी स्कूल के अंदर में ही दें ताकि वो खेल कूद सके और उनको जो खेलने का माहौल बाहर में मिलता है वो स्कूल में ही मिले। इसके तहत बताया गया है कि पहला जो पाँच साल है, ये पाँच साल जो है ये एक स्टेज को डेवलप किया है जो है फाउंडेशन स्टेज। इस स्टेज में बच्चों को तीन साल तक, अगले तीन साल तक, शुरू तो ये क्लास ज्वाइन किए तीन साल के ही उम्र में, अगले तीन साल तक इनको पूरा खेलने का आजादी स्कूल में देना है। बच्चे जिस तरीके से चाहें वो खेलें। अब इसका मतलब ये नहीं कि स्कूल में जाके बच्चा गोली खेले, ठीक, बच्चे को खेलने की आज़ादी है, शिक्षक भी वहाँ है, वो भी पेरेंट की तरह ही उस बच्चों से बिहेव करेंगे। साथ ही साथ बाकी का ये दो साल जिसमें बच्चा पहला और दूसरा क्लास इसी पांच साल के अंदर में पढ़ लेगा। सबसे बड़ा इसके अंदर में ये दिखाया गया है कि इसमें बच्चों को एग्जाम को लेकर के कोई प्रेशर नहीं देना है, बच्चे खेलेंगे कूदेंगे, जो भी करना होगा करेंगे और साथ ही साथ पहला दूसरा क्लास वन और टू जो है क्लास भी पास कर जाएंगे, इसमें एग्जाम नहीं है।
दूसरा स्टेज है प्रिपरेटरी स्टेज। ये स्टेज जो है, ये पहला स्टेज तो हम लोगों का पांच साल का रहा, ये हो गया फाइव। दूसरा स्टेज जो है ये तीन है। तो पहला और दूसरा जो है ये बच्चा फाउंडेशन स्टेज में ही पढ़ लिया। इस प्रिपरेटरी स्टेज में बच्चे जो हैं तीसरे क्लास से पांचवें क्लास तक पढ़ेंगे, यानी इसके अंतर्गत थ्री, फोर और फिफ्थ क्लास तक बच्चे पढ़ेंगे और इस स्टेज में बच्चों को एग्जाम देना होगा। इस स्टेज में बच्चों को दो तरीके से दिखाना है, दो तरीके से इसमें पढ़ाना है, जिसमें एक तो बच्चा जो है खेले भी और पढ़े भी, और दूसरा इसमें बच्चों को उनके क्षेत्रीय भाषा में ही पढ़ाना है। क्षेत्रीय भाषा में जैसे बच्चा जो है पंजाब का है तो पंजाबी भाषा में पढ़ेगा, हम मेरे अनुसार बिहार में है तो भोजपुरी में पढ़ना उचित नहीं रहेगा, फिर भी उनको अपने मदर लैंग्वेज में ही पढ़ना है। इसके लिए जो है प्रेशर नहीं है। अगर कोई बच्चा चाहता है कि इंग्लिश मीडियम में पढ़ें तो उसको पूरी आज़ादी है, वो इंग्लिश मीडियम में भी पढ़ सकता है, लेकिन कोई स्कूल बच्चे को प्रेशर नहीं करेगा कि नहीं तुमको जब पढ़ना होगा तो इंग्लिश मीडियम में ही पढ़ना होगा। तो इस स्टेज में जो है बच्चा थर्ड क्लास में है, फोर्थ में है, फिफ्थ में है, ये तीनों क्लास में बच्चा प्रत्येक साल एग्जाम देगा और नेक्स्ट क्लास के लिए आगे चला जाएगा। उसके बाद है इसमें फाइव प्लस थ्री तो हो ही गया, अब बचा फिर थ्री, ये है मिडिल स्टेज। इस स्टेज में बच्चे सिक्स, सेवन और एट ये तीन साल पढ़ेंगे। इसमें एक बच्चों को इंडियन लैंग्वेज लेना है, साथ ही साथ इसमें मैथ, साइंस, आर्ट्स एक इसमें टेक्निकल कोर्स भी रहेगा, साथ ही साथ कंप्यूटर की भी जानकारी दी जाएगी। जैसे ट्रेडिशनल क्लास में पहले होता था कि मैथ, साइंस, आर्ट्स तो हम लोग पढ़ते ही थे, नया इसमें टेक्निकल कोर्स जोड़ दिया गया है। ये काफ़ी कारगर है बच्चों के लिए, ताकि अब बच्चे जो अपना एम बनाते हैं इलेवन ट्वेल्थ के बाद, वो अपना इसी स्टेज में अपने एम को जो है चूज करेंगे। इस टेक्निकल कोर्स में कोई बच्चा चाहता है कि हम कारपेंटर का काम करना सीखेंगे, वो वो सीखेगा। कोई बच्चा चाहता है कि हम खाना बनाने का तरीका सीखेंगे, वो सीखेगा। इसमें बच्चे को अपने अनुसार पूरी आज़ादी है, जो टेक्निकल कोर्स करना चाहे वो इसमें कर सकता है। हालांकि ये टॉपिक जो है, ये टेक्निकल कोर्स अपने बेतिया शहर में भी राज स्कूल में एक बार आया था, जिसमें बच्चों को इंटर के बाद जो है वोकेशनल कोर्स में ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग की भी पढ़ाई कराई जाती थी, और मोतिहारी में भी जिला स्कूल में ये जो है लागू किया गया था। एक इसमें कंप्यूटर का नॉलेज होगा, जिसमें कंप्यूटर का जो एलिमेंट्री आइडिया है उस आइडिया को जो है इस बच्चों को दिया जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग देख रहे हैं कि ये 2020 की नई शिक्षा नीति में फाइव जो पहला इसका फाउंडेशन स्टेज है, इसमें बच्चों को एग्जाम नहीं देना है, इसमें शुरू का तीन साल बच्चों को खूब खेलना है, साथ ही साथ फर्स्ट और सेकंड क्लास जो है बिना एग्जाम का पास कर जाना है। दूसरा इसमें है प्रिपरेटरी स्टेज, इसमें बच्चे को जो है थ्री टू फाइव पढ़ना है, इसमें एग्जाम भी देना है, बच्चों को खेलने के साथ साथ पढ़ाई भी करना है, और बच्चों को जो है अपने मदर लैंग्वेज में या नेशनल लैंग्वेज में जो है बच्चों को पढ़ाना है। इसमें तीसरा फॉर्म है मिडिल स्टेज, जिसमें बच्चे को सिक्स से एट तक पढ़ना है, जिसमें एक इंडियन लैंग्वेज को चूज करना है, साथ ही साथ इसमें मैथ, साइंस, आर्ट्स की पढ़ाई जैसे होती है वैसे ही रहेगी। इसमें दो नया कोर्स जोड़ा गया है, जिसमें एक टेक्निकल कोर्स है और दूसरा जो है कंप्यूटर कोर्स है। इस टेक्निकल कोर्स में जो है बच्चों को स्टीम को देखते हुए बताया गया है कि जो बच्चे विदाउट स्टीम है, पहले बच्चों को जो है ये जानकारी ही नहीं हुआ करता था कि हमको आगे करना क्या है। उनसे कभी-कभी ये पूछा जाता था कि आप इंटर पास करके क्या करेंगे, तो बच्चे बोलते थे पहले हम आईएससी पास करेंगे, फिर बीएससी पास करेंगे, तब विचार करेंगे। तो ये कहानी इसके अंदर में अब नहीं है। बच्चों को शुरू से ही ये विचार करना है कि उनको आगे करना क्या है, इसी को देखते हुए इस शिक्षा नीति को बनाया गया है। अब फिर हम देखते हैं इसके आगे जो five plus three plus three तो हो ही गया, अब प्लस फोर के बारे में देखते हैं। तो अब हम लोग देखते हैं लास्ट का प्लस फोर का मतलब क्या हुआ। इस स्टेज को कहा गया है सेकेंडरी स्टेज। इस स्टेज में नाइन्थ से ट्वेल्थ तक की पढ़ाई होगी। इस स्टेज में कोई स्ट्रीम नहीं है, मल्टीपल सब्जेक्ट को चूज कर सकते हैं और स्पेशली इसमें बच्चों के अंदर में सोचने, समझने और विचार करने की क्षमता को बढ़ाने के लिए इसमें काफ़ी चेंजिंग किया गया है। इसके तहत एग्जाम जो है सेमेस्टर वाइज होगा। हम लोगों ने पिछले कई सालों से ये देखा है, जब से हम लोग पढ़ा रहे हैं तो ये देखने को मिलता है कि जब बच्चों का एग्ज़ाम फाइनल आता है नज़दीक, बच्चों का एग्ज़ाम होने वाला है फरवरी में, तो बच्चे जो है थोड़ा सा प्रेशर में आते हैं दिसंबर में। उनको एग्ज़ाम से जो है काफ़ी एग्ज़ाम से जो है काफ़ी दूरी बना करके वो रखते हैं। एग्ज़ाम के नाम से उनको काफ़ी डर लगता है, साथ ही साथ उनका पढ़ाई में मन भी नहीं लगता है। इसी को देखते हुए इस नई शिक्षा नीति में ये नियम बना दिया गया कि आपको छः छः माह पर एग्ज़ाम देना है और उसको क्वालिफाई करेंगे, उसको पास करेंगे, तभी आप नेक्स्ट सेमेस्टर में जा सकेंगे। तो इसके अंदर में ये चार साल के कोर्स के तहत ये आठ सेमेस्टर का होगा, इसमें आठ बार एग्ज़ाम देना होगा। किसी भी एक सेमेस्टर में आप फेल करते हैं तो बैक हो जाएंगे, उसमें आपको आगे नहीं भेजा जाएगा। तो इसको देखते हुए जो है ये सेकेंडरी स्टेज को बनाया गया है। अब देखते हैं, एक हम लोगों को मिला foundation stage, preparatory stage, middle stage और सेकेंडरी स्टेज। प्राइम जो फाउंडेशन स्टेज है वो फाइव है, जो प्रिपरेटरी स्टेज है वो थ्री है, जो मिडिल स्टेज है वो थ्री है और जो सेकेंडरी स्टेज है वो फोर है। इसका मतलब ये five plus three plus three plus four ये रहा। अब चेंजिंग देखते हैं ग्रेजुएशन में। ग्रेजुएशन जो है जैसे पहले रहा वैसे ही अभी भी है, बस इसमें थोड़ा सा चेंजिंग हुआ है। हालांकि पिछले पहले दिल्ली यूनिवर्सिटी में ये शुरू से ही लागू हो चुका है कि डिग्री क्लासेस जो ग्रेजुएशन है वो फोर ईयर का होगा। हालांकि इसमें इस नई शिक्षा नीति में जो है पूरे भारत के अंदर में ये लागू कर लागू करने का आदेश दिया गया कि आपको ग्रेजुएशन अब चार साल का करना है और इसमें प्रत्येक साल का अपना एक अलग अलग बेनिफिट है। जिसमें देखते हैं ग्रेजुएशन में यदि आप फर्स्ट ईयर क्लास किए और फर्स्ट ईयर क्लास करने के बाद आपने पढ़ाई को रोक दिया, तो ये फर्स्ट ईयर का जो रिजल्ट होगा ये अपने आप में आपको एक बेनिफिट देगा, जिसको ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट के नाम से जाना जाएगा। सेकेंड ईयर यदि आप पढ़े तो इसका एक अलग सर्टिफिकेट होगा जो ग्रेजुएशन डिप्लोमा के नाम से जाना जाएगा। थर्ड ईयर जो होगा वो ग्रेजुएशन डिग्री के नाम से जाना जाएगा और जो फोर्थ ईयर होगा जो फोर्थ ईयर होगा वो रिसर्च के नाम से जाना जाएगा। अब इसमें देखते हैं बेनिफिट क्या है। तो इसके प्रत्येक अलग-अलग साल का अपना अपना बेनिफिट देखने को मिल रहा है। पहले ग्रेजुएशन कोई भी स्टूडेंट करता था, अगर वो फर्स्ट ईयर किया, सेकेंड ईयर किया और किसी कारणवश वो थर्ड ईयर नहीं कर पाया तो उसका वो ग्रेजुएशन जो है किसी लायक नहीं रहा। लेकिन अब जो है इस नई शिक्षा नीति में ऐसा बदलाव किया गया और बताया गया है कि इसके प्रत्येक वर्ष का अपना जो है बेनिफिट है। जैसे कोई बच्चा ग्रेजुएशन किया, एक साल का कोर्स कर लिया और किसी कारणवश वो रुक गया, नहीं पढ़ाई कर पाया, पैसे के अभाव में या कहीं दूसरे जगह चला गया जिसके कारण वो पढ़ाई नहीं कर पाया, तो उसको जो पहले साल का मिलेगा सर्टिफिकेट वो ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट के नाम से उसको पेपर मिलेगा। अब यदि वो बच्चा चाहता है कि तीन साल बाद हम फिर पढ़ें, तो तीन साल बाद यदि वो बच्चा आता है तो ऐसा नहीं है कि वो ग्रेजुएशन फिर शुरू से करेगा, वो फर्स्ट ईयर का जो सर्टिफिकेट लिया है बस उसी के आधार पर सेकेंड ईयर में जाएगा और उसको डिप्लोमा का सर्टिफिकेट मिलेगा। यदि कोई बच्चा चाहता है कि हम यूपीएससी, बैंक वगैरह का जो है तैयारी करें, आईएएस पीसीएस का तैयारी करें, तो उसके लिए जो है यहाँ पर बताया गया है कि जो थर्ड ईयर तक डिग्री सर्टिफिकेट, जो ग्रेजुएशन का डिग्री किया रहेगा उसी को जो है ये जॉब की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और चौथा जो है इसका ये रिसर्च का है। यदि कोई बच्चा चाहता है कि हम ग्रेजुएशन थर्ड ईयर का करें और जॉब में चले जाएं तो उसके लिए ये रिसर्च फोर्थ ईयर का कोर्स करने का कोई आवश्यकता नहीं है। साथ ही साथ इसमें बताया गया है पोस्ट ग्रेजुएशन को लेकर के। अब इसमें कोई खास चेंजिंग नहीं है, वो तो आप देख ही रहे हैं कि ग्रेजुएशन तीन साल का है, अगर ये चार साल का है तो पीजी आपका एक साल का होगा, अगर ग्रेजुएशन आपका तीन साल का है तो पीजी आपका दो साल का होगा। यदि कोई बच्चा ग्रेजुएशन में ये चारों ईयर कर लिया, रिसर्च वगैरह भी कर लिया, तो उसको पोस्ट पोस्ट ग्रेजुएशन जो है वो एक साल का करना है, और कोई तीन साल तक पढ़ाई करके डिग्री लिया है तो उसको वो पीजी जो है वो दो साल में करना है। साथ ही साथ पीएचडी को लेकर के बताया गया है कि पीएचडी जो है आपका चार साल का कोर्स हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं कि ये नई शिक्षा नीति के तहत जो है क्या-क्या बदलाव किया गया है पुराने अवधारणाओं में और ये नया में क्या लाया गया है। मेरे अनुसार जो है मेरा यही सुझाव है कि ये नई शिक्षा नीति के तहत सरकार ने जो है बच्चों के अंदर में सोचने और समझ, समझने की क्षमता को बढ़ाने के लिए कुछ इसमें पेपर भी इंक्लूड किया गया है और इसका बेनिफिट भी हम लोगों को देखने को मिलेगा। आखिर इस नई शिक्षा नीति को बदलने में बदलने की आवश्यकता इस सरकार को क्यों पड़ी, भारत सरकार ने ये नई शिक्षा नीति को जो है क्यों लाया, तो इसका एक सबसे पहले बेनिफिट हम लोगों को देखने को मिलेगा कि जितने भी स्कूल फी स्कूल हैं प्राइवेट स्कूल, उनका जो है अपना फी वगैरह का अलग-अलग नियम है। आपको देखने सुनने को भी मिलता होगा कि प्राइवेट स्कूलों का फ़ी का मनमानी अपना है, तो उस फ़ी के मनमानी को रोकने के लिए भी इस शिक्षा नीति को लगाया गया है जो काफ़ी हद तक कारगर होगा। साथ ही साथ भारत सरकार शिक्षा नीति पर, भारत सरकार शिक्षा पर जितना भी खर्च करती है वो अभी तक काफ़ी कम है, लेकिन इस नई शिक्षा नीति के तहत जो है वो काफ़ी इस पर खर्च भी होगा। साथ ही साथ इसमें हम लोगों को ये देखने को मिलेगा कि प्रायः हम लोग ऐसा सुनते हैं कि कोई बच्चा अगर बेतिया में एग्ज़ाम दिया और उसकी कॉपी चली गई गया में चेक हो रही है, तो उस बच्चे को ये मालूम चल जाता है, यानी डिपार्टमेंटल कोई भी सेक्रेसी जो होगा उसको इस नई शिक्षा नीति के तहत जो है मेंटेन किया जाएगा, इसको जो है ओपन नहीं किया गया किया जाएगा। तो ये हम लोग देख रहे हैं नई शिक्षा नीति के बारे में। तो आप लोगों से यही कहना है कि जो स्टूडेंट जो है पुराने सिलेबस के तहत चल रहे हैं उनको जो है घबराने की आवश्यकता नहीं है। अभी तो ये कोरोना का चक्कर है, लॉकडाउन चल रहा है, नई शिक्षा नीति जो है उम्मीद कर, किया जा रहा है कि ये 22-23 के बाद ही लागू होगा। फिलहाल आप लोगों का जो है पुराने सिलेबस के अनुसार ही, पुराने शिक्षा नीति के ही अनुसार जो है आपका सिलेबस चलेगा। तो आप लोग जो है इस पर विशेष ध्यान नहीं देंगे, इस, इसको देख करके घबराएंगे नहीं कि पता नहीं इस लॉकडाउन में बहुत सारा बदलाव हुआ, कहीं हो सकता है कि एग्ज़ाम भी हम लोगों का नई शिक्षा नीति के आधार पे ही ना हो जाए, तो ऐसा कुछ नहीं है। नेक्स्ट क्लास में जो है हम लोग अपने ट्वेल्थ के केमिस्ट्री के सिलेबस को बारीकी से समझेंगे, साथ ही साथ उसमें देखेंगे हम लोग कि किस चैप्टर से कितना नंबर का क्वेश्चन आता है एग्जाम में और कहाँ किस चैप्टर में नंबर को लेकर के फ्लैक्चुएशन होता है। हम लोग प्रारंभ से जो हम लोग शुरू में क्लास किए जिसमें एक दो चैप्टर का क्लास हो भी चुका है, तो उसको नज़रअंदाज करते हुए हम लोग फिर से जो है सिलेबस को नए तरीके से देखेंगे और नए तरीके से पढ़ेंगे। ठीक, तब तक के लिए धन्यवाद।